जब भी आप कोई YouTube videos को क्रिएट करते हैं और उसको अपलोड करना चाहते हैं तो उससे पहले ये बहुत जरूरी होता है कि आप उस वीडियो का जो टाइटल है उसको लिख कर रखें, उसको टाइप कर कर रखें और फिर उस टाइटल को आप कॉपी करके आप उस वीडियो को रीनेम करें, उसके बाद ही उस वीडियो को अपलोड करें। ये बहुत जरूरी होता है आपकी वीडियो को रैंक करने के लिए या फिर याद रखने के लिए भी बहुत जरूरी होता है कि ये जो वीडियो है जो मैंने बनाई है वो किस टॉपिक के ऊपर है। आप उसको टाइटल लिखेंगे, उसके बाद उसको रीनेम करेंगे। लेकिन यहाँ पे बात आती है कि यूट्यूब का जो टाइटल होता है वो 100 कैरेक्टर का होता है। आपको कैसे पता चलेगा कि आपने 100 कैरेक्टर पूरे कर लिए हैं या फिर नहीं? आज इस वीडियो में एक ऐसी ऐप के बारे में बताने वाला हूं जिसमें आप यूट्यूब का टाइटल लिख सकते हैं और ये जान सकते हैं कि आपके कितने कैरेक्टर हो गए हैं और कितना आप लिख सकते हैं। तो दोस्तों मैं हूं Muhd Husain और आप देख रहे हैं TechelperHusain चैनल। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब करें और घंटे वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं।
इस ऐप का नाम है कैरेक्टर काउंटर ऐप। यहाँ पे देखिए क्रोम ब्राउज़र के बिल्कुल साइड में ये ऐप आपको देखने को मिल रही होगी। जैसे ही हम इस पे टैप करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको यहाँ पे इसका देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कि इससे आपको फ़ायदा क्या होगा। इससे आपको फ़ायदा ये होगा कि अभी हमने एक वीडियोस क्रिएट किया है, हम बी I P application के ऊपर एक वीडियो बनाया है जिसको हम अभी अपलोड करेंगे अपने यूट्यूब चैनल पे। अब आपको करना क्या है, जैसे आप सिंपली अपने क्रोम ब्राउज़र में जाके अपने किसी भी फाइल को जो है अपलोड करते हैं, वीडियो को अपलोड करते हैं, तो उसके बाद में आपको टाइटल लिखना होता है। ये टाइटल हो सकता है आप पहले से लिख लेते हो या फिर आप जो हैं तभी लिखते हो जब वीडियो को अपलोड करते हैं। तो आपको क्या करना है कि जब आप यहाँ पे आएंगे और इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे तो यहाँ पे देखिए हंड्रेड जो है ना कैरेक्टर होते हैं। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए हंड्रेड कैरेक्टर ही आप यहाँ पे लिख सकते हैं अपने टाइटल के अंदर। और जब भी आप मैनुअली अपने टाइटल को लिखते हैं तो ऐसा होता है कि वो मैच नहीं हो पाता और एक सौ से यानी हंड्रेड कैरेक्टर से ज़्यादा भी यहाँ पर वर्ड या कैरेक्टर लिखे जाते हैं, जिससे आपको बाद में प्रॉब्लम होती है अपलोड करते टाइम। तो इसके लिए आपको सिंपली क्या करना है कि आपको आना है इस कैरेक्टर ऐप में और यहाँ पे आपको टाइप करना शुरू कर देना है। जैसे आप यहाँ पे देखिए टाइप करना शुरू कर देंगे, कुछ भी आप अगर यहाँ पे टाइप करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आता है कि आपके जो वर्ड हो गए हैं टोटल जो कैरेक्टर है अब तक का वो 24 होकर चुका है और इसमें स्पेसेस हैं चार और ये टोटल जो ये कैरेक्टर हैं बीस हैं। तो यहाँ से आप ये पता लगा सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे ऑलरेडी एक जो है ना टाइटल लिखा हुआ है, मैं उसको यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद देखिए ये हमने पेस्ट किया है तो ऊपर आ गया है कि 86 यानी 86 कैरेक्टर जो है उसका हमने ये टाइटल अपना बनाकर तैयार कर रखा है।
अब हमको यहाँ पे ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस ये चेक करना है कि छियासी से कम तो नहीं है, बस ये चेक करना है कि ये सौ से ज़्यादा तो नहीं हो रहा है। अगर सौ से ज़्यादा हमारे जो अल्फाज हैं, लफ्ज़ हैं, वो लिखे हुए हैं, हमारे कैरेक्टर लिखे हुए हैं, तो उनको आपको छोटा करना है। अब आपको सिंपली यहाँ से आना है और यहाँ से आने के बाद आपको यहाँ पे इसको जो है पेस्ट कर देना है। अब देखिए यहाँ पे भी आपको मैं जूम कर दे के दिखाता हूँ, यहाँ पे 86/100 यानी 100 में से 86 जो है हमने कैरेक्टर का जो है यूज़ कर लिया है। तो ये बहुत फ़ायदे की चीज़ है। अगर आप भी यूट्यूब वीडियोस वगैरह बनाते हैं, आप क्या करेंगे, पहले ही अपने टाइटल को लिख के तैयार रख लेंगे, अपने टाइटल को पहले ही बना लेंगे, आपको बाद में प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब आप कोई वीडियो बनाएंगे, कोई वीडियो को अपलोड करेंगे, उस टाइम पे आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। ये बहुत फ़ायदे की चीज़ है, वरना बहुत सारे यूट्यूबर्स ये गलती करते हैं कि बार-बार टाइटल में चेंजेस लाते हैं, कभी कुछ कम करते हैं, कभी कुछ ज़्यादा लिखते हैं। तो ये जो है आपको मिल जाती है प्ले स्टोर पर। आप चाहेंगे तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। I hope video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटे वाला बटन दबाना ना भूलें, इससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।